हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। फ्री Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड कल के दिन की बात करें तो इसी चैनल के ऊपर एक इंपॉर्टेंट लेक्चर अपलोड होने वाला है, उसको गलती से भी मिस मत करना। रिमाइंडर जरूर सेट करके यहाँ पे रख लेना। एंड आज के दिन की बात करें, जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियोस है सबके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, आप चाहो तो उनको भी स्टडी कर सकते हो। तो चले दोस्तों, अब इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करने वाली यस एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में। सो टॉपिक क्या है यहाँ पे कि देखिए अलग अलग टाइप के सवाल यहाँ पे आते रहते, रिक्वेस्ट आती रहती है। सो टॉपिक यहाँ पे मतलब पूछा जा रहा है कि सर एक ऐसा शेयर बता दीजिए, ठीक है, ऑब्वियसली स्टडी करने के लिए कोई रिकमेंडेशन नहीं कि भाई बाय करो, सेल करो, होल्ड करो, एवरेज, वो आपकी मर्जी। बट फिर भी सवाल यहाँ पे क्या देखने को मिल रहा था कि ऐसा शेयर बता दीजिए जहाँ पे हम लोग इन्वेस्टमेंट करने के लिए रेडी है एंड लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं। लॉन्ग टर्म मतलब हाँ, हम एटलीस्ट दस साल के लिए भी जाने के लिए रेडी है, एकदम लंबी पारी यहाँ पे खेलना चाह रहे हैं। हाँ, बट कुछ कंडीशन है कि ऑब्वियसली कोई भी नहीं चाहता कि भाई उसका कैपिटल खतरे में आ जाए, कैपिटल डूबना नहीं चाहिए, पैसा डूबना नहीं चाहिए, ठीक है, ये एक फर्स्ट रिक्वायरमेंट थी। प्लस उसी के साथ साथ अगर देखा गया तो अच्छी खासी ग्रोथ रहनी चाहिए उस बिज़नेस में। तो दोस्तों ऐसा अगर आपको कोई बिज़नेस चाहिए तो सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपको फिर कोई तो बड़ा बिजनेस ही पकड़ना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि आपका सबसे पहला तो सेफ्टी फीचर का ही रिक्वायरमेंट देखने को मिल रहा है कि मेरा पैसा ना डूबे करके, ठीक है, डूबना तो कोई भी नहीं चाहता, बट फिर भी आप इतना लंबी पारी के साथ सेफ खेलना चाहते हो सो कोई तो बड़ा ग्रुप, बड़ा बिजनेस आपको पकड़ना पड़ेगा। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें, जैसे आप यहाँ पे कह रहे थे कि यस उस बिजनेस में ग्रोथ भी रहनी चाहिए। ऑब्वियसली अगर ग्रोथ नहीं होगी तो एवरेज रिटर्न्स ही बनेंगे, बट अबव एवरेज रिटर्न्स अगर आपको चाहिए तो उस बिजनेस में, उस सेक्टर में ग्रोथ होनी चाहिए, जिसको हम लोग यूजुअली फ्यूचर ओरिएंटेड बिजनेस भी यहाँ पे कहते हैं। सो अगर देखा गया दोस्तों तो एक ऐसा ही स्टॉक आप लोगों के सामने रखना चाहूँगा, आप चाहो तो इसको यहाँ पे स्टडी कर सकते हो। तो सबसे पहले कौन से सेक्टर से ये कंपनी बिलोंग करती है? Renewable energy. So growth oriented sector है, हंड्रेड एंड टेन परसेंट। सिर्फ हमारे भारत देश में नहीं चल रहा है, विदेश में भी चल रहा है। अगर कंपनी सक्सेसफुली अगर ग्रीन एनर्जी, क्लीन एनर्जी को जनरेट करने में, डिस्ट्रीब्यूट करने में मतलब सक्सेसफुल अगर रही, ठीक है, ट्रांसमिट करने में, तो हम विदेश को भी क्या कर सकते हैं, एनर्जी एक्सपोर्ट कर सकते हैं, क्लीन एनर्जी। सो ये सबसे पहले हम कह सकते हैं कि जो सेक्टर है वो तो है एकदम दमदार सेक्टर। देन अगर हम लोग बात करें तो बड़े ग्रुप से बिलोंग करनी चाहिए, क्योंकि आपको लंबी पारी खेलनी है एंड थोड़ा सेफ्टी फीचर भी है आप में। तो फिर Tata group. So Tata group की कंपनी है, ठीक है। अभी इसका अर्थ ये नहीं कि आंख बंद करके कुछ भी कर सकते हैं करके, ठीक है। इसी चक्कर में बहुत सारे लोग ब्लाइंडली टी टी एम एल में निवेश करने का विचार करते हैं। ऐसा नहीं, बिजनेस को भी समझना है। टी टी एम एल में तो ग्रोथ किधर है, कुछ भी नहीं है, लॉस में ही चलती है वो कंपनी। सो यहाँ पे देखा गया ग्रोथ है, सब कुछ है एंड बड़े ग्रुप से बिलोंग करती है टाटा ग्रुप, मतलब कंपनी को कुछ होगा तो नहीं। दस पंद्रह बीस तीस चालीस पचास सत्तर सौ अस्सी जितना भी साल यहाँ पे चलने वाला है टाटा ग्रुप तो रहेगा ही रहेगा, ठीक है। उसका फीचरिंग ही वैसे करके यहाँ पे रखा हुआ है। सो कौन सी कंपनी दोस्तों, तो आप यहाँ पे देख सकते हो इस कंपनी का चार्ट से आपको पता चल गया मैं कौन सी कंपनी की बात कर रहा हूँ। अगर नहीं पता चल रहा है तो आपकी स्टडी काफ़ी कमज़ोर है, क्योंकि ये चार्ट पैटर्न मतलब नॉर्मल चार्ट पैटर्न नहीं है, ईजिली समझ में आ जाता है कि कौन सी कंपनी की बात हो रही है। आप यहाँ पे देख सकते हो कि कंपनी लगातार यहाँ पे नीचे ही जा रही थी दस बारह साल से, बट अचानक से आप देख सकते हो कि पिछले पाँच साल में कंपनी ने एकदम रिकॉर्ड ही तोड़ दिया। ये चीज़ दर्शाती है कि जिस सेगमेंट में ये कंपनी काम कर रही है उसमें ग्रोथ ज़रूर है। प्लस टाटा ग्रुप की मतलब सेफ्टी भी है, तो सब कुछ ये चीज़ें आप लोगों को यहाँ पे मिल रही है जिसका नाम है Tata power. Yes, Tata power की बात करें तो दो डिजिट में एक स्टॉक हम लोग को देखने को मिला था, तब से हम लोग इसको कवर कर रहे हैं। आज भी देखा गया तो तीन डिजिट में, भविष्य में कभी ना कभी चार डिजिट का भी हो जाएगा। अभी इसका अर्थ ये नहीं कि भाई 2024 में ही चार डिजिट हो जाएगा, 25 में होगा, वो किसी को भी नहीं पता है, होने के लिए कुछ भी हो सकता है, ठीक है। बट मेजर मकसद क्या है यहाँ पे कि अगर आप इन्वेस्टमेंट करने के लिए, लंबी पारी खेलने के लिए ग्रोथ के साथ अगर कोई स्टॉक को तलाश कर रहे हो स्टडी करने के लिए, तो टाटा पावर मस्ट बी, हम कह सकते हैं एकदम पावरफुल वो कंपनी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। मतलब अगर आप इसकी बैलेंस शीट भी देखोगे तो अच्छी खासी अभी बैलेंस शीट हम लोग को सुधरते हुए देखने को मिलेगी, ठीक है। जो पुरानी बैलेंस शीट है, जो रिजर्व है, काफ़ी ऊट पटांग वाले रिजर्व्स आपको देखने को मिलेंगे। अभी जाके रिन्यूएबल सेगमेंट ये पोर्शन जैसे बढ़ेगा ना कंपनी का, दैट्स इट, वही इनके लिए ब्रह्मास्त्र है। अगर रिन्यूएबल सेक्टर के ऊपर टाटा पावर अगर ध्यान नहीं देगा, ठीक है, तो स्टॉक खत्म हो गया फिर, ठीक है। ये तो उनको भी पता है, जो उनका ओल्ड फैशन बिजनेस है, पावर जनरेशन, डिस्ट्रीब्यूशन, ट्रांसमिशन, इसमें किसी को भी इंटरेस्ट नहीं है। तो ये भी पॉइंट आप लोगों को पता है यहाँ पे होना चाहिए। देन कर्जे की बात करें, ठीक है, कर्जा विर्जा यहाँ पे रहेगा ग्यारह हज़ार करोड़, पहले तो अठारह था, अभी ग्यारह है, ठीक है। ये सारी चीज़ें यहाँ पे चलती रहेगी। But yes, company future oriented business में यहाँ पे काम कर रही है, तो ज़बरदस्त यहाँ पे आने वाले समय में हम लोग को कंपनी का परफॉर्मेंस सुधरते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकता है। 300 करोड़ के आसपास का कैश भी देखने को मिल रहा है। बैलेंस शीट पुराने बिजनेस के हिसाब से तो इसलिए कोई खास देखने को नहीं मिल रहा है, बट येस, यही रिन्यूएबल सेक्टर वाला जो बिजनेस है, कंपनी की बैलेंस शीट भी एकदम ड्रास्टिक वे में बदल सकती है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इनका जो ओल्ड बिजनेस है, जनरेशन, ट्रांसमिशन, डिस्ट्रीब्यूशन, वो तो रहेगा ही रहेगा, बट अभी खास कौन सा बिजनेस आ गया इनके लिए, रिन्यूएबल सोर्सेज। ये सबसे मेजर मेजर बिजनेस है। और टाटा पावर ने खुद अपने कई बार स्टेटमेंट ये बात बोली है कि भाई रिन्यूएबल सोर्स के ऊपर ही अभी आप लोग उनका फोकस है, वो तो उनको भी पता है ना, इसीलिए तो स्टॉक भाग रहा है। अगर कल टाटा पावर बोल दे, ऐसे ही बोल रहा हूँ कि रिन्यूएबल सेक्टर को चलो हम ध्यान नहीं देंगे भाई, हम तो निकल जाएंगे भाई, एक सेकंड नहीं सोचेगा कोई भी, ठीक है, क्योंकि यही एक ऐसी चीज़ है जो कि इस कंपनी के दिन बदल रहे हैं। रूफटॉप सोलार की अगर बात करें तो ये बनाने का कंपनी काम करती है। चार्जिंग स्टेशन में कंपनी काम करती है, 2025 तक तो एक lakh electric vehicle charging station यहाँ पे उनको सेटअप करने हैं। मतलब नॉर्मल सोलार का तो बिजनेस है ही, देन एनर्जी बनाने से related clean energy, green energy, वो बिजनेस है ही। इलेक्ट्रिक व्हीकल में चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर सेटअप करने का भी बिजनेस इन्हीं का है, ठीक है। और ऑलरेडी ये ज़बरदस्त बिजनेस यहाँ पे कर रहे हैं। एंड उसी के साथ साथ इलेक्ट्रिफिकेशन का भी बिजनेस इन्हीं के पक्ष में जाते हुए देखने को यहाँ पे भविष्य में मिल सकता है। इलेक्ट्रिफिकेशन कौन सा, हम लोगों ने देखा है ना, ट्रेन चलती है उसके ऊपर जो तारें रहती है इलेक्ट्रिक की, अब वैसे अभी गाड़ी भी रहेगी। आप देख सकते हैं ऐसा एकदम ज़बरदस्त हाईवे यहाँ पे रहेगा, ठीक है। एंड उनके लिए एक अलग से सेगमेंट रहेगा। ये देखिए ऊपर ऐसे बिजली के तार डाले जाएंगे और उसको टच करके यहाँ पे ट्रक्स चलेंगे, गाड़ियाँ चलेंगी, ठीक है। यूजुअली जो हैवी व्हीकल्स रहते हैं उन्हीं के ओर यहाँ पे ज़्यादा फोकस यहाँ पे किया जाएगा, ठीक है। तो ये नितिन गडकरी जी ने ये पॉइंट यहाँ पे सामने रखा था कि इसके ऊपर वो फोकस कर रहे हैं। और इस प्रोजेक्ट की अगर हम मिनिमम कॉस्ट बात करें ना, डेढ़ लाख करोड़ रहने वाली है दोस्तों। यस, डेढ़ लाख करोड़। सो टाटा पावर ने इससे रिलेटेड भी इंटरेस्ट दिखाया था कि भाई अगर ये करना है तो हम रेडी है करके, ऑब्वियसली इतना पैसा होना चाहिए और वो इतना पैसा टाटा ग्रुप के पास तो है ही, ठीक है। समहाउ वो मैनेज कर भी लेंगे, ठीक है। उनको फंड रेज करने के लिए भी कोई इतना कुछ ज़्यादा दिक्कत नहीं, ऐसी चुटकी बजा देंगे तो लोग ऐसे दरवाजे पे खड़े हो जाते पैसा लेके। तो मतलब कंपनी तो है दमदार एंड जिस सेगमेंट में काम कर रही है, बिजनेस में काम कर रही है, वो भी दमदार है। सो, ये सारी बातें अगर आपको समझ में आ रही है तो टाटा पावर, आप जिस प्रकार का आपने सवाल पूछा था कि 10 साल के लिए, लाइफ टाइम के लिए एकदम अच्छे सेगमेंट के हिसाब से, तो इसी को आप फोकस में रख सकते हो। मार्केट कैप भी देखिए अभी लाख करोड़ का बन गया, पहले अभी हाल ही में देखा था चालीस हज़ार करोड़ के आसपास मार्केट कैप था, डबल से भी ज़्यादा हो गया, ठीक है। मतलब कंपनी यहाँ पे भागी वैसे ही, ठीक है। तो ये पॉइंट हम लोग को धीमे धीमे करके समझ में यहाँ पे आने चाहिए। कंपनी के अगर हम लोग रिजल्ट्स की बात करें तो इतने कुछ खास रिजल्ट्स देखने को आपको नहीं मिलेंगे, ठीक है। बट भविष्य में नंबर्स इंप्रूव होते हुए देखने को मिलेंगे। आप देख सकते हैं दो हज़ार करोड़, तीन हज़ार आठ सौ, चार हज़ार ठीक ही है, ओके ओके टाइप का हम लोगों को परफॉर्मेंस देखने को यहाँ पे मिल रहा है। बट जैसे रिन्यूएबल सेगमेंट यहाँ पे खिल उठेगा तो टाटा पावर में भी नंबर्स हम लोग को और भी खिल उठते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकते हैं। प्रमोटर की होल्डिंग 47% के आसपास है, एफ I S दस परसेंट के आसपास है, डी I S fifteen percent के आसपास। डी I S तो पहले केवल चार थे, चार चार परसेंट तो काफ़ी कम लग रहा है, शायद से फोर्टीन रहेगा, ठीक है। वो स्क्रीन आधी देखने को यहाँ पे मिल रही होगी। बट बताने का मकसद क्या है कि आप यस आप देख सकते हो लगातार इनके होल्डर को होल्डिंग भी बढ़ते हुए धीमे धीमे देखने को यहाँ पे मिल रही है एंड पब्लिक भी 27 के आसपास ही देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। सो ओवरऑल कंक्लूजन क्या है दोस्तों, सब कुछ हम लोग को बढ़िया ही देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सिर्फ इसमें एक ही प्रॉब्लम है जो निवेशकों को हमेशा होती है, कौन सा, सब कुछ उनको तुरंत चाहिए, खत्म, यहीं पे गेम खत्म हो जाता है मैक्सिमम लोगों का। मतलब मैं अगर चेक करूँ ना लोगों के पोर्टफोलियो, अच्छा ये शेयर है, ये शेयर है, ये शेयर है, कमाल के शेयर्स होंगे। बट कुछ साल के बाद देखेंगे ना 2025 तक मान लीजिए अगर वो शेयर्स नहीं चले, अरे वो निकाल देंगे, फेंक देंगे। एक नॉर्मल जनरल ऐसे स्टेटमेंट यहाँ पे दे रहा हूँ, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि कोई गड़बड़ है और फिर भी आप होल्ड कर रहे हो, नॉर्मली नहीं चल रहा है इसीलिए। एंड बाद में मतलब आप देखोगे तो रॉकेट बन जाएंगे। तो ये चीज़ें होती है। अगर टाटा पावर का भाई पाँच साल का डेटा देखोगे ना, थ्री फिफ्टी फोर परसेंट की रिटर्न, अभी वापस हर कोई टाटा पावर टाटा पावर कर रहा है, बीच में देखिए एकदम रॉकेट की तरह भागा, उसके बाद देखिए कई समय तक अगर मैं कैलकुलेट भी कर लूँ 2021 अक्टूबर से लेकर आप कह सकते हैं लगभग लगभग 21 मतलब डेढ़ दो साल एक ही रेंज में हम लोग को स्टॉक चलते हुए देखने को मिल रहा था। अभी जाके वो ब्रेकआउट होकर ऊपर भाग रहा है। तो इसलिए पेशेंस होना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तुरंत कुछ नहीं होता है भाई, यहाँ पे बहुत रुलाएगा ये स्टॉक, बहुत स्लो चलता है क्योंकि इनका सेगमेंट ही स्लो है, ठीक है। धीमे धीमे करके चीज़ें उनको यहाँ पे मिलने वाली है, ठीक है। सरकार की ओर से भी सपोर्ट मिलना चाहिए। अभी हाल ही में मैंने वीडियो बनाया था ग्यारह जनवरी, याद है ना ग्यारह जनवरी को क्या है? हाँ, सरकार की बहुत बड़ी बैठक है। अभी उसका आउटकम पब्लिक होगा या नहीं होगा वो देखने वाली बात है कि ये जो कंपनी है, ऐसे पावर वाली जो कंपनी है, इनको फाइनेंस प्रोवाइड करना यहाँ पे अलाउड कर देंगे करके बातें बोली जा रही है। एंड प्लस अगर इससे रिलेटेड अगर आप कोई चीज़ें खरीद भी रहे हो तो आपको वही फाइनेंस यहाँ पे ये कंपनियाँ करने के लिए रेडी रहेंगी। कुछ कंडीशन सामने रखे हुए उसको अगर हरी झंडी मिल जाती है तो इन कंपनीज को और भी ज़्यादा बेनिफिट यहाँ पे हो सकता है। सो सब बातों की एक बात अगर मैं कुल मिलाकर अगर बोल दूँ तो यस, टाटा पावर एकदम ज़बरदस्त पावरफुल परफॉर्मेंस यहाँ पे दे रहा है एंड भविष्य में भी ये परफॉर्मेंस आपको निरंतर देखने को मिल सकता है। सिर्फ आपकी हड़बड़ाहट आपको इस स्टॉक में नुकसान करवाएगी, ठीक है। इसके पहले भी बोला था एक डेढ़ साल नहीं चला दो साल बेच दिया, फिर उसके बाद रॉकेट बना तो वापस खरीदने की बात करें। ऐसा करते रहोगे तो भाई फिर हो गया शेयर मार्केट, ठीक है। तो अगर आप लंबी अवधि की पारी के, के हिसाब से सोच रहे हो और सेफ्टी के साथ साथ अच्छे रिटर्न्स ग्रोथ के साथ सोच रहे हो, then Tata power must be in your radar. So इतना ही मैं आप लोगों को कह सकता हूँ। सो आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो चाहो तो लाइक एंड शेयर कर सकते हो। मिलते हैं कल, तब तक के लिए बाय बाय।